आज के चमत्कार की ओर बढ़ने से पहले यह है श्री कल्कि भगवती भगवान का सूत्र, ठेस से मुक्त हो जाना क्षमा है। और अब आज का चमत्कार। मैं चेन्नई के अम्बत्तूर, तमिलनाडु, भारत से विजय नारायण हूँ। यह चमत्कार तमिलनाडु राज्य के लिए आयोजित की जा रही 21 दिन की विशेष ऑनलाइन प्रक्रिया के चौथे दिन हुआ। उस दिन का विषय असंवेदनशीलता था। दासा जी बता रहे थे कि हम अपने रिश्तों में कितने असंवेदनशील हो गए हैं। उन्होंने कहा कि इस वजह से हमारी कई समस्याएं हल नहीं हो रही हैं। मैं अपने दाहिने पैर के घुटने के नीचे की ओर के गंभीर दर्द से पिछले 50 दिनों से पीड़ित था। सीढ़ियाँ चढ़ना, बाइक चलाना, उठना, पाँवों को मोड़कर बैठना जैसे हर कार्य दर्दनाक थे। मैं चलते समय भी अपने दाहिने पैर पर दबाव डालने से बचता रहता था। दवा, बाम, आराम करना कुछ भी मेरे दर्द को कम नहीं कर पा रहा था। दासा जी की सलाह के बाद प्रार्थना करते हुए मैंने श्री कल्कि भगवती भगवान से अपने पैर के तीव्र दर्द के कारण को दिखाने का अनुरोध किया। मुझे अनुभूत हुआ कि यह दर्द मेरे बेटे के साथ एक बहस के तुरंत बाद शुरू हुआ था। वह मेरे ऑफिस के फ़ोन का उपयोग करना चाहता था और जब मैंने इनकार कर दिया तो एक बहस छिड़ गई। जब मैं लेटा हुआ था तो वह मुझ पर कूदा और उसने हाथापाई के बाद मेरा मोबाइल छीन लिया। मुझे उसे डांटा जाना याद है। श्री अम्मा भगवान ने मुझे दिखाया कि कैसे मेरे शब्दों से और मेरे इनकार से मेरे बेटे को ठेस लगी है। मैं भी उसके व्यवहार से आहत था। भले ही मैं इस बात को समझ रहा था, लेकिन मेरे अहंकार ने मुझे न तो उससे माफ़ी मांगने दी और न ही उसे माफ़ किया। जैसा कि दासा जी द्वारा सलाह दी गई थी, मैंने अपने पुत्र से पितृ हृदय की गहराई से क्षमा मांगी। पूजा के बाद खुद को बिना ज़्यादा संघर्ष के उठते देख मुझे सुखद आश्चर्य हुआ। मैं समझ पा रहा था कि चमत्कार वास्तव में हो चुका था। मैंने अपने बेटे के पास गया और उससे सॉरी कहा। मैं अपने पैर के दर्द को लगभग 90% कम महसूस कर रहा था। यह भाव विभोर करने वाला था। हमारे करुणामय भगवान ने न केवल मुझे प्रार्थना करने का तरीका सिखाया, बल्कि इस दर्द से इतनी आसानी से, इतने चमत्कारिक रूप से बाहर निकलने में मदद भी की। इस तरह के उपचार के अनुग्रह के लिए हमारे आरोग्य प्रदाता की जय हो।